Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में राष्ट्रकूट शासकों के साहित्य और धर्म के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये जो टॉपिक हम आपको पढ़ा रहे हैं, ये जो जितनी भी इतिहास विषय से संबंधित एग्जाम्स हैं, चाहे आप वो उसमें जो फर्स्ट ग्रेड टीचर का एग्ज़ाम है, सेकंड ग्रेड टीचर का एग्ज़ाम है, नेट है, आरएस है, इन सब में जो राष्ट्रकूट राजवंश है वो उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमने इन सभी एग्ज़ाम्स को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो बनाया है। तो देखिएगा, हमारा वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही यूजफुल है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक और शेयर करें, हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें। तो चलिए पढ़ते हैं राष्ट्रकूटों का साहित्य एवं धार्मिक इतिहास। देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रकूटों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ा है, जैसे कि राष्ट्रकूट राजवंश कौन सा राजवंश था, इसका इतिहास में क्या योगदान रहा, राष्ट्रकूट राजवंश के, के जो शासक हैं उनका राजनीति में क्या सहयोग रहा, और राष्ट्रकूट राजवंशों की जो कला है इनके बारे में, ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं। तो देखिएगा, आप प्लेलिस्ट में जाके और राष्ट्रकूट राजवंश के बारे में वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। तो साहित्य का इतिहास। राष्ट्रकूट नरेश विद्वान तथा विद्याप्रेमी थे और उनके दरबार में उच्चकोटि के विद्वान रहते थे। अमोघवर्ष ने कन्नड़ भाषा में प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ कवि राजमार्ग लिखा था। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कवि राजमार्ग जो काव्य ग्रंथ है किसका लिखा हुआ है, वह है राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष का। कवि राजमार्ग जो काव्य ग्रंथ है ये कौन सी भाषा में है, कन्नड़ भाषा में है, ठीक है। तो जो अमोघवर्ष है इसकी राज्यसभा में आदि पुराण के लेखक जिनसेन, गणित संग्रह के रचयिता महावीराचार्य तथा अमोघवृत्ति के लेखक शाकटायन निवास करते थे, ठीक है। तो जो अमोघवर्ष है इसके दरबार में कौन-कौन से विद्वान थे, जिनसेन और महावीराचार्य और शाकटायन। ओके। राष्ट्रकूट नरेशों ने कन्नड़ भाषा तथा साहित्य को संरक्षण प्रदान किया। तो जो राष्ट्रकूट नरेश है उन्होंने कन्नड़ भाषा और कन्नड़ भाषा में लिखे गए साहित्य को संरक्षण दिया था। कन्नड़ के साथ साथ संस्कृत का भी विकास होता रहा। राष्ट्रकूट लेखों में संस्कृत भाषा का प्रयोग भी मिलता है। तो राष्ट्रकूट राजवंश है उसमें सबसे अव्वल भाषा थी उस टाइम की, वो तो थी कन्नड़। कन्नड़ के अलावा जो संस्कृत है इसको भी महत्व मिला था।
अब आता है राष्ट्रकूट शासकों का धर्म, ठीक है। तो राष्ट्रकूट शासक वह किस धर्म को मानते थे? अब देखिएगा, राष्ट्रकूट शासक हैं वो उत्साही विजेता तो थे ही थे, इसके साथ ही साथ वो धर्म, साहित्य और कला में भी गहरी अभिरुचि रखते थे तथा शांति के काल में किए गए उनके कार्य भी प्रशंसनीय हैं। राष्ट्रकूट राजाओं ने ब्राह्मण तथा जैन दोनों ही धर्मों को प्रश्रय दिया है, जो उनकी धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक है, ठीक है। राष्ट्रकूटों के काल में दक्षिणापथ में जैन धर्म का विकास हुआ। महान राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष प्रथम ब्राह्मण धर्म से अधिक जैन धर्म में भी रुचि रखते थे। प्रसिद्ध जैन आचार्य जिनसेन उसके गुरु थे तथा उसने एक जैन आचार्य गुणभद्र को अपने पुत्र कृष्ण का शिक्षक नियुक्त किया था। उसने बनवासी में जैन विहार निर्मित करवाया था तथा अनेक जैन विहारों को उसने दान दिए थे। कई राष्ट्रकूट सेनापति भी जैन मतानुयायी थे। जैन धर्म के अलावा राष्ट्रकूट काल में वैष्णव और शैव धर्मों का भी व्यापक प्रचार प्रसार था। तो ब्राह्मण धर्म था, इसके साथ ही साथ जैन धर्म था और वैष्णव और शैव धर्म भी व्यापक रूप से राष्ट्रकूट काल में थे। अमोघवर्ष ने जैन मतानुयायी होते हुए भी महालक्ष्मी की पूजा की तथा एक बार अपने राज्य को भीषण महामारी से बचने के लिए उसने अपनी एक उंगली उसे काटकर चढ़ा दी थी, ठीक है। राष्ट्रकूट युग में बौद्ध धर्म का प्रचार कम रहा। कन्हेरी का बौद्ध विहार इस समय सर्वाधिक प्रसिद्ध था। इस्लाम धर्म के प्रति भी इस काल के लोगों का दृष्टिकोण सही सही सहिष्णुतापूर्ण था, अर्थात इस्लाम धर्म को भी वो लोग मानते थे। मुस्लिम लेखकों के विवरण से पता चलता है कि राष्ट्रकूट राज्य में अरब व्यापारियों को मस्जिद बनाने तथा धर्म का पालन करने की पूरी स्वतंत्रता मिली हुई थी, ठीक है। अर्थात हम कह सकते हैं कि भाई राष्ट्रकूट राजवंश है, इस समय में धार्मिक कट्टरता नहीं थी, धार्मिक व्यवस्था थी वो फ्लेक्सिबल थी, कोई भी धर्म लोग बाग आसानी से अपना सकते थे, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने राष्ट्रकूटों के साहित्य और धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जो जानकारी वो आपको YouTube channel India old days पे मिलती रहेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।